आज फिर मैं आ गई हूँ आपकी दोस्त ज्ञानवी। तो दोस्तों, आज एक अच्छी सी डिश और बना के तैयार करेंगे। दोस्तों, बहुत इजी तरीके से बन जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा प्रोटीन देगी आप लोगों को। और सर्दियों में वैसे भी गुड़ और मूंगफली वगैरह खानी चाहिए तो उसके लिए क्या करना है, मूंगफली मैंने ली है, इसको थोड़ा सा मतलब भून लिया है। भूनने के बाद आपसे अगर आसानी से छिलका उतर जाता तो ठीक है, नहीं उतरता तो इसको ऐसे दरदरा पीस लेना। ठीक है दोस्तों, उसके बाद क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डाल देंगे थोड़ा सा हल्का सा घी मतलब आधे चम्मच के करीब, और उसमें आपने जितना भी पीनट लिया है उतना ही आपने गुड़ लेना है। तो गुड़ की मैं चार पाँच डली ले लूँगी और इसको मंदी गैस पे मेल्ट करेंगे। और ये मत बोलना कि आप तो यही बताते रहते हो, क्योंकि दोस्तों मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि गुड़ की हर प्रकार की मिठाई बन के रेडी होती है। जो हम मार्केट से लाते हैं वो हम घर में भी बना के खा सकते हैं, क्योंकि इनको बनाने में पाँच से सात मिनट ही लगते हैं, ज़्यादा नहीं लगते हैं। तो दोस्तों हमने करना क्या है, इसको मेल्ट करना अच्छे से और इसको अच्छे से भून लेना। और ये आप बिल्कुल सॉफ्ट बने तो इसमें आप थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल देना, जिससे बहुत सॉफ्ट बन के तैयार होगी। तो उसके लिए मैंने अच्छे से ये देखना करना क्या है आप लोगों को, देखना भी है और करना भी है। जब आपका जो गुड़ है ना अच्छे से फूलने लगे तो उसमें बबल्स बनेंगे, तो जब तक इसको पकाना है, ठीक है। मेल्ट होते ही इसमें कुछ भी नहीं डालना है। तो वो अच्छे से फूल गया था, तो मैंने ये सारा जो चूरा बनाया था मूंगफली का, वो सारा मैंने इसमें डाल दिया गुड़ में और इसको धीरे धीरे करके मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल ऐसे कढ़ाई चढ़ा दे जैसे हलवाई नहीं बनाते हैं, इस प्रकार मैं ये बना रही हूँ। और इसको फटाफट आप लोगों ने मिक्स करना है, नहीं तो जैसे गुड़ ठंडा होएगा तो ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा। ये देखिए उसको नाइफ़ की मदद से चम्मच से हटा लेना, वेस्ट बिल्कुल ना करें, थोड़ी सी भी चीज़ वेस्ट ना करें। तो अच्छे से सावधानी से इसको छुड़ा लेना। और उसके बाद करना क्या है, कोई भी स्टील की प्लेट ले, ट्रे ले, आपके पास जो भी है, तो उसमें थोड़ा सा घी लगाना, तेल लगाना, रिफाइंड लगाना। मेरे कहने से तो आप घी लगाना, क्योंकि खाने में घी अच्छा लगता है, मूंगफली मतलब मिठाई वगैरह जो हम बनाते हैं, तो उसमें ये पलट देना। पलटने के बाद फिर चम्मच, नाइफ़ की मदद से चम्मच से सारे हटा देना। और उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, एक जैसे डो नहीं लगाते, इस प्रकार आपने इसको सेट करना है। और उसके बाद बेलन की मदद से आप इसको फैला देना, ठीक है। तो मेरे पास तो चकोर होती, ट्रे तो काफ़ी अच्छी होती, लेकिन ये मेरे पास एक गोल है तो ये अच्छे से बेलने में भी नहीं आ पा रहा है। तो लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि अच्छे से बेल जाए। बेल तो गया, लेकिन चकोर कैसे बनाए, तो इसको ठोक पीट के चकोर बना लेंगे। ये देखिए ऐसे ठोक देंगे और इसको अच्छे से सेट करेंगे। और अच्छे से ठोकना है इसको, साइडों से भी और ऊपर से भी टैप टैप करना है। और अच्छे से ये जब सेट हो जाएगी तो जैसे जैसे आप इसको सेट करोगे तो ये सेट ना दो मिनट के अंदर ही हो जाएगी, क्योंकि गुड़ बहुत जल्दी जम जाता है। और उसके बाद क्या करना है, अपनी मर्ज़ी के हिसाब से इसमें कट लगा देना, यानी पीस बना लेना जैसे आपको पसंद है। और बहुत तुरंत हो जाते हैं, आपको रेस्ट करने की ज़रूरत भी नहीं है। साथ ही साथ ये मिठाई बन के तैयार होती है। इसको आप गज्जक भी बोल सकते हो मूंगफली की।
लेकिन मैं बोलूँगी इसको मिठाई, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और अच्छी मिठाई बन के तैयार हुई है। तो आप इस प्रकार की मिठाई कभी भी बना के खा सकते हैं और ठंड में तो काफ़ी अच्छी लगती है, दूध के साथ, चाय के साथ इसको खा सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी मेरी रेसिपी? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और ख़ुद भी बना के ज़रूर खाएँ और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। आप फ्री में देखते हो दोस्तों, मुझे सब पता है और लेकिन आप ना जो भी चीज़ शिक्षा लेते हो कहीं से भी लो तो वहाँ पे थोड़ा बहुत तो अदा करना पड़ता है, तो इसलिए मैं तो एक लाइक he मांग रही हूँ, तो आप लोगों को लाइक ज़रूर करना है। धन्यवाद मैं आप सभी का, धन्यवाद मैं भी करती हूँ क्योंकि आप मेरे वीडियोस देखते हो। तो देखिए कितनी अच्छी बन के रेडी हुई है। बाय दोस्तों, शेयर ज़रूर करें वीडियो को।